हाँ रूफीक्स सैमसंग गैलक्सी जे एट नमस्कार दोस्तों तो अगर अब सभी का तेकर आज यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको वता हूंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के इस डिवाइस पर आप एप इंस्टॉल प्रॉब्लम् हो सकते हैं ठीक है आपके डिवाइस स्टॉरेज फूल हो सकते हैं सारे सारा आपके जो डिवाइस है उसमें कही सरा अप्लिकेशन अलरी इंस्टॉल हो चुके होंगे उसके वज़से भी हो सकते हैं या फिर दोस्तों आप जिस प्लेटफरम से डाउनलोड करना चाह रहा है उसके पर्मिशन अपने अलाउन नहीं किया होगा तो उसके वज़से भी प्रॉब्लिम हो सकते हैं सारे साथ दोस्तों आप जिस प्लेटफरम से इंस्टॉल करना चाह रहा है उसमें बग प्रॉब्लिम है तो भी आपको प्रॉब्लिम हो सकते हैं ठीक है तो यह सारे सारे सा तक बने रहे हैं सारे साथ अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखाए तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकून को क्लिक करें अगर आप ओनलाइन पैसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर उसका लिंक आपको मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो यहां पर दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या होगा अगर आपको यह प्रॉब्लेम आ रहा है तो आप चेक करें आपके डिवा करने वाले उतने साइस का एप इस पेस्ट जो है वो खाली कर दीजिए उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आपके मोबाइल पर अप्लिकेशन जो कि आपने इंस्टॉल कर रखा तो उनको आप अन्स्टॉल कर सकते हैं ठीक है दिवाइस तो मान लेजिए आप यहाँ पर कोई ब्राउजर से कोई वेब साइट से आप इंस्टॉल करना चाहरा है एप को लेकिन हो नहीं पा रहा है तो उसके लिए दूस्त आप सेटिंग पर जाए और यहाँ पर आपको मिलेगा एक आप्शन बायो मेट्रिक्स का ठीक है बायो मेट् ठीक है उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर क्या किजिएगा दुबारा से रिंस्टॉल करने की कोशिश करें हो जाएगा प्रॉब्लिम फिक्स्ट ठीक है और दोस्तों यहाँ पर मान लिए आप प्लेश्टॉर से इंस्टॉल करना चाहरा है लेकिन नहीं हो रहा है तो तो आपको आपडे यहाँ पर दिखाए देगा अपडेट हो रहा है कर तो आपको आपडेट कर लेगा है प्लेश्टर उसके बाद दुबारा से चेक करके देखे conf से अगर इसी प्रबल्बम जाता है तो था अगर इसके बाद भी प्राप्लम में आ रहा है इसका जो data है दोस्तों उसको clean up कर दीजें ठीक है ओके करके आपको clean up करना है और उसके बाद बेक करें Google Play Store में जाए यहाँ पे आपको दुबारा से same process इस तोरेच पर जाना है clear data पर क्लिक करने data clear करना है and इसके जो permission से उनको allow कर दीजे और उसके बाद device को restart करते हुए internet connection को enable क करें और उसके बाद check करके देखें आपके जो issue है आपके जो problem है definitely इतना में fix हो जाएगा ठीक है दोस्तों यहाँ पर अगर आपको अभी भी problem आते हैं ठीक है just by example तो आप दोस्तों अपने जो यहाँ पर Gmail का account होते ठीक है जिससे आप Play Store को create करते हैं या फिर प्लेस्टोर मे लोगिन करके रखते तो आपको वो Gmail account या फिर आपके जो Google account है उसको remove करके react करके देखने तो उससे भी आपका काम बन जाएगा सारे सार आपके device software अपडेट नहीं है तो device software भी update जरू से कर लेना ठीक है तो इस तरीके से जाके आपका problem fix हो जाएगा उमीद करते दोस्तों आ चया फक्यों तरीका फ़ בח कि रहीं हो है तो भीक कर ölちゃん आपको अपका को मवेच कर तूसчив दोस्तों ise o आपके है को मॊर कि आपके तोस्त। हूसरा रत हैं उसके है तोस्तों से दोस्तों आपके जांपके जा थैएब करूसराइब क accurately क। जा कर द ne मैं करते पूस्तों से